खबर शुरू करने से पहले एक जरूरी सूचना। और नारी पर शुरू हो चुका है एक नया शो, नाम है हर स्टोरी, जिसमें होंगे औरतों और उनसे जुड़ी महत्वपूर्ण घटनाओं के किस्से, औरतों के इतिहास से जुड़ी कहानियां, बोरिंग लेक्चर नहीं, कहानियां। देखना मत भूलिएगा और नारी पर हर सोमवार सुबह 10 बजे। अब बढ़ते हैं खबर की तरफ। जो भी हिंदू इस्लाम के जिहाद से लड़ने की सोचेगा या इसके बारे में बात करेगा, उसका अंजाम जितेंद्र नारायण सिंह त्यागी के जैसा ही कर दिया जाएगा, ये तय है। क्यों? क्योंकि हिंदुओं ने दिखा दिया है कि हिंदू कुत्तों से भी बुरे हैं, हिंदू कौओं से भी बुरे हैं, हिंदू बंदरों से भी बुरे हैं। social media पर यह बयान Yati Narsinghanand का बताया जा रहा है। यह भी कहा जा रहा है कि Yati Narsinghanand ने Himachal Pradesh के Una में Akhil Bharatiya Sant Parishad की ओर से 17 अप्रैल से शुरू हुए तीन दिन के Dharma Sansad कार्यक्रम में भड़काऊ भाषण दिया है। आपको बता दें, Yati Narsinghanand डासना देवी मंदिर के महंत हैं। इन्हें पिछले दिसंबर 2021 में Haridwar में एक नफरती भाषण देने के लिए गिरफ्तार किया गया था और अभी वे बेल पर बाहर हैं। Una में हुए Dharm Sansad के इस आयोजन में कई अन्य वक्ताओं ने भी धर्म विशेष के खिलाफ आपत्तिजनक बातें कही। एक और वीडियो क्लिप जो Una Dharm Sansad की ही बताई जा रही है, उसमें एक महिला को ये बोलते हुए सुना जा सकता है, मुझे बड़ा गौरव महसूस होता है जब मुझे लोग लेडी गोडसे बोलते हैं। जो सम्मान आपने दिया, जो प्रेम आपने दिया, हिमाचल की हर बेटी के लिए मैं खड़ी हूँ। मेरे लायक कुछ भी हो, आप सभी को मैं ये प्रण देकर जाती हूँ, मुझे बता देना जहाँ गोली मारने की आवश्यकता हो वहाँ मार भी देंगे, चिंता मत करना। दावा ये किया जा रहा है कि 17 अप्रैल को ये बयान Pooja Shakun Pandey का है। वही Pooja Shakun Pandey जिन पर Haridwar Dharm Sansad के दौरान नफरती भाषण देने का आरोप है। आज तक की रिपोर्ट के मुताबिक Akhil Bharatiya Sant Parishad के Himachal Pradesh प्रभारी Yati Satyadevanand Saraswati ने भी इस Dharm Sansad के पहले दिन यानी 17 अप्रैल को आपत्तिजनक भाषण दिया था। उन्होंने कहा था कि भारत को इस्लामिक देश बनने से बचाने के लिए हिंदू अधिक से अधिक बच्चे पैदा करें। रिपोर्ट के मुताबिक उन्होंने कहा, भारत लोकतांत्रिक देश है, यहाँ हिंदू बहुसंख्यक हैं, लेकिन एक समुदाय के लोग प्लानिंग के तहत कई बच्चों को जन्म देकर अपनी आबादी बढ़ा रहे हैं। हिमाचल पुलिस की ओर से इस Dharm Sansad से पहले ही आयोजकों को एक नोटिस भेजा गया था, जिसमें लिखा था कि इस Dharm Sansad में किसी समुदाय और जाति विशेष के खिलाफ नफरत भरे भाषण दिए गए तो कानूनी कार्रवाई की जाएगी। बीते 18 अप्रैल को Una के एसपी अरिजीत सेन ने न्यूज एजेंसी एनआई को बताया, Una के मुबारकपुर क्षेत्र में एक Dharm Sansad का आयोजन किया जा रहा है। हमने यह सुनिश्चित करने के लिए आयोजकों को नोटिस जारी किया है कि वहां कोई भड़काऊ भाषण या टिप्पणी ना की जाए। हमें कोई शिकायत नहीं मिली है। एहतियात के तौर पर हमने वहां फोर्स तैनात कर दी है। अब जब इस कार्यक्रम में नफरती भाषण दिए जाने के आरोप लग रहे हैं तो देखना होगा कि अब पुलिस की ओर से आगे क्या कार्रवाई या जांच की जाती है। आपके लिए खबर लिखी हमारी साथी सुरभि ने। मेरा नाम है दिव्यांशी। देखते रहिए The Lallantop. शुक्रिया।